हाय एवरीवन, जय माता दी। You are watching Maa Adishakti meditation kendra। मेरा नाम है उदित और मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं एक बहुत ही खास टॉपिक पर, जो कि रहेगा कि अगर आप डेली एक घंटे मेडिटेशन करते हो, ऐसा भी हो सकता है कि आप आधा घंटा सुबह मेडिटेट करते हो, आधा घंटा शाम को, यानी कि आधा घंटा सुबह जाप कर लिया और आधा घंटा शाम को किया या ध्यान किया, तो आपको क्या-क्या मिलने वाला है, what qualities, aura, kundalini, what type of powers आपको मिलेंगी एंड किस हिसाब से आपकी एनर्जी यानी कि ऊर्जा होगी, क्या कोई शक्ति आपके अराउंड होगी, क्या कोई एनर्जी आपके आसपास होगी, आपकी बॉडी के अंदर, बॉडी के बाहर, सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। ऑब्वियसली कुछ मेरी भी एक्सपीरियंस रहे होंगे जब मैंने मेडिटेशन शुरू की, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाके वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना and do comment, because comment में मैं डेफिनेटली एक्टिव रह रहा हूँ एंड आप लोगों को अच्छे अच्छे रिप्लाईज भी कर रहा हूँ आप लोगों के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को। मुझे पता है किस किस ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले जाके सब्सक्राइब करो। तो स्टार्ट करते हैं। अम, देखो, सबसे पहले तो आप जैसे कि हाफ एन आवर सुबह जाप कर रहे हो, ठीक है, एंड आधा घंटा आपने शाम को जाप कर लिया, मेडिटेट कर लिया, दोनों में से कोई भी लैंग्वेज हम लोग यूज कर सकते हैं। नाउ क्या होगा, सपोज आप एक नया मंत्र उठाया है आपने, या फिर आप कोई पुराना मंत्र लेके चल रहे हो। सपोज मैं एकदम नया हूँ, है ना, एकदम नया फ्रेश, आज पहली बार मैंने माला उठाई है, तो मेरी जो भी मैं जाप करूंगा फर्स्ट डे में मुझे कुछ भी फील नहीं होगा, क्योंकि अभी तो एनर्जी आनी स्टार्ट भी नहीं हुई। सबसे पहले जब हम जाप करना शुरू करते हैं ना, तो हमारी बॉडी में नाभि से, यानी कि नेवल जहाँ पे होता है, है ना, नाभि से जाप भरना शुरू होता है बॉडी में। जैसे ही जाप बॉडी में भरना शुरू होता है, नॉर्मली मैं लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि आप बैठ के तो एक घंटा दिन में जाप कर ही रहे हो, उसके अलावा आप क्या करिए कि मानसिक जाप, मानसिक का मतलब है पूरा दिन चलते फिरते, जैसे कि आप जा रहे हो कहीं पर भी, आप फीमेल हो तो आप कुछ काम कर रहे हो, सपोज आप नॉन वर्किंग हो, घर में रहते हो, हाउस वाइफ हो, हाउस में काम कर रहे हो, कुछ भी आप कर रहे हो, वॉक कर रहे हो, जा रहे हो एंड बातें नहीं कर रहे हो किसी से, खाली हो तो आप ऑलवेज मन मन में जाप करते रहिए। मन मन में आपके हमेशा से एक जाप चलना चाहिए, है ना। एंड कोई भी जाप जो भी आपके इष्ट का हो, सबसे इजी मंत्र जो मन मन में आप चला सकते हो वो है ओम नमः शिवाय का, जो कि एक बीज मंत्र भी है और बहुत छोटा भी है। अदरवाइज आप चाहो तो लोग राम नाम जपते हैं, है ना, मन मन में आप राम जप सकते हो, लेकिन राम भगवान जी का जो पूरा बीज मंत्र होता है वो राम नहीं होता है, है ना। काफी लोग राम जपते हैं और पूछते हैं क्या राम से दृष्टि खुल सकती है? सिर्फ राम जपने से दृष्टि नहीं खुलेगी, लेकिन और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आपको प्राप्त हो सकती है, आपको ऑरा अच्छा होगा, है ना, मेन चीज तो ऑरा होती है।
ना अगर आप रोज एक घंटा जाप कर रहे हो एंड एक महीने तक अगर आप ऐसा करते हो तो आपका ऑरा एकदम ब्यूटीफुली 12 टू 15 लेयर्स बना चुका होगा। 12 से 15 लेयर्स लगभग बनाएगा अगर आप वो मंथ ब्रह्मचर्य का पालन रखोगे तो, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, नाभि से जाप भरना शुरू होता है, भरते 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 हमारी बॉडी में टॉप तक जाता है। टॉप तक जाने के बाद ब्रह्मरंध्र पे धक्का मारेगा। जैसे जाप भरता रहेगा वो प्रेशर डालेगा ब्रह्मरंध्र पे, जैसे ही वो ब्रह्मरंध्र फटेगा, यानी कि ब्रह्मरंध्र का जब ढक्कन खुलेगा, वैसे ही आपकी सारी एनर्जी बाहर गिरेगी। जैसी ही वो एनर्जी बाहर गिरेगी तो वो सबसे पहले थ्री सर्कल्स बनाएगी, one two three. Three circles बनते ही आपका ऑरा लॉक हो जाता है। लोग कहते हैं ऑरा कैसे लॉक करें, ऑरा अपने आप लॉक होता है। तीन सर्कल्स बनते ही आपका ऑरा लॉक हो जाएगा। लॉक होते ही आपका जो ऑरा है वो एकदम बंद, ठीक है। अब उसके बाद फोर्थ लेयर बनती है, फिफ्थ बनती है, six seven eight nine ten eleven twelve, ठीक है। ऐसे किसी किसी के ट्वेल्व लेयर्स, किसी का ऑरा ज़्यादा एक्सपेंड भी कर जाता है, जैसा जिसका स्वभाव भाव उसके हिसाब से ही सारी चीज़ें रहती है ना। जैसी हमारी फीलिंग्स है, है ना। काफ़ी लोग भगवान को सिर्फ एज आ मशीन देखते हैं कि हमें कुछ मिल जाए, भगवान आप दो लड्डू ले लो और मुझे बड़ा घर दे दो, है ना। भगवान आप एक कपड़े ले लो और मुझे अच्छी लाइफ दे दो, है ना। कुछ भी मांगते हैं। तो हर किसी के भाव है। काफ़ी लोग सिर्फ भगवान को एज अ माता या एज अ पिता उनकी पूजा करते हैं, है ना, उनकी वर्शिप करते हैं, उनमें ध्यान लगाते हैं, पूरे समर्पित हो जाते हैं। उनका भावना अलग होती है। एंड एक आम इंसान की भावना जो कि लालच में सोचता है भगवान के लिए, उसकी सोच अलग होती है, है ना, सोच विचार अलग होता है। काफ़ी लोग सिर्फ पूजा करते हैं शक्ति प्राप्ति के लिए, ये भी डेफिनेटली रॉन्ग है, है ना। उनकी एनर्जी सिर्फ आपको चाहिए, आपको सिर्फ एनर्जी से मतलब है, उन भगवान से नहीं। तो देयर इज अ डिफरेंस, है ना। आपकी सोच जिस हिसाब से रहेंगी आपको उन्हीं चीज़ों की प्राप्ति होती है, इस बात का आप ध्यान रखिए, ठीक है। नाउ धीरे धीरे आप क्या होगा, जैसे आपका देखो एक मंथ तक तो आपको ऑरा बिल्डअप लगेगा। अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन करोगे उस पर्टिकुलर मंथ में मेंशन कर रहा हूँ ध्यान से, ठीक है। नाउ क्या हुआ, आपका ऑरा बिल्डअप हो गया है। जैसे आपका ऑरा बनेगा ना, एक मंथ के बाद आपको ध्यान लगाना शुरू करना है, क्योंकि अगर आप एक घंटा जाप कर रहे हो रोज तो एटलीस्ट इतनी चीजें आपको प्राप्त हो जाएंगी, ऑरा बन जाएगा, कुंडलिनी उठने लग जाएगी आपकी, ठीक है। नाउ क्या होता है, देखो अगर आप काफी समय से जाप कर रहे हो, है ना, एक घंटा आपको हो गया लगभग तीन महीने, चार महीने, पांच महीने हो चुके हैं, तो ऑब्वियसली आपकी कुंडलिनी अब तक उठ चुकी होगी। जाप जाप से ही थोड़ी बहुत कुंडलिनी कम से कम दो से तीन चक्कर तक चली जाती है। लेकिन अगर आप ध्यान भी लगाना शुरू कर दोगे साथ साथ, तो वो कुंडलिनी और फास्ट एनर्जी के साथ ऊपर जाती है एंड एटलीस्ट आगे चक्र तक तो जाएगी, है ना। दृष्टि को गोल मत रखो, दृष्टि तो मिलेगी मिलेगी आपको, है ना। दृष्टि एब्सोल्यूट, मतलब मैं कहूंगा 100% गारंटी के साथ आपको मिलेगी अगर आप कुंडलिनी उठा रहे हो तो। कुंडलिनी उठाओगे तो दृष्टि समझ लो एक गिफ्ट आपको रास्ते में मिलता है, ठीक है? काफ़ी लोग बड़ा बड़े कंफ्यूज होते हैं, दिव्य दृष्टि में आप आप देखते हो या कोई एनर्जी आपको दिखाती है। <laughs> तो कुछ कुछ चीज़ें हैं डिस्कस करेंगे अलग वीडियो में, अभी फ़िलहाल टॉपिक से आउट नहीं जाएँगे। और क्या क्या मिलेगा आपको जाप करने से? एक तो आपको ऑरा स्ट्रांग होता है, ठीक है? कुंडलिनी आपकी बन जाती है, आपके आसपास पॉजिटिव एनर्जी रहती है। कोई भी जब नेगेटिव इंसान आपके पास आएगा ना तो उसको बहुत अच्छा फील होगा। कोई भी आपके पास सो रहा होगा, आपके ऑरे में होगा तो उसको सपने भी अच्छे आएँगे, बहुत पॉजिटिव फील होगा। मन में नेगेटिव विचार बिल्कुल भी नहीं आएँगे, हमेशा से उसको पॉजिटिव फील होगा। आप कहीं पर भी जाओगे ना तो सामने वाला जब आपसे बात करेगा, जैसे कि आ, कुछ भी बात कर रहा है कोई भी आपसे, तो उसे बहुत पॉजिटिव फील होगा, बहुत अच्छा फील होगा। <coughs> सॉरी, बहुत अच्छा फील होगा एंड काफ़ी वो खुश फील करेगा आपसे बात करते वक्त। आप किसी काम के लिए जाओगे तो कभी भी आप मतलब आपको सक्सेस ही मिलेगी लाइफ में, कभी भी आपको ना बुरा नहीं मिलेगा। अगर कभी कभार आपको कोई नो भी कह रहा है या आप जो भी आपके मन में था वो पूरा नहीं हुआ है, तो उसके पीछे ज़रूर आपके लिए कोई कारण रहेगा कि आपके लिए वो बेस्ट चीज़ नहीं होगी, है ना। सबसे अच्छी बात है कुंडलिनी जागृत हो जाने के बाद, ऑरा बन जाने के बाद, जो भी आप प्रार्थना करते हो अपने ईष्ट से, है ना, आपके जो भी ईष्ट हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, ईष्ट आपके खुद की पर्सनल चॉइस के एक ऐसे गॉड होते हैं जिनसे आपको सबसे ज़्यादा लगाव है, है ना। विष्णु भगवान हो सकते हैं, माता काली हो सकती है, माँ दुर्गा हो सकती है, शिव भगवान हो सकते हैं, कृष्ण भगवान हो सकते हैं। तो जब भी आप हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे मन में भाव से अपने इष्ट से, तो वो आपके इष्ट तक 100% जाएँगी, ठीक है। इसका जीता ज़्यादा एग्जाम्पल, मतलब देखो, मैं भी आप ही के, मतलब आप ही के जैसे एक इंसान था जो आप ही की तरह यूट्यूब पर स्ट्रगल कर रहा था एंड चीज़ें एक्सप्लोर कर रहा था। नॉर्मली मेरे को भी सेम ऐसे ही एक दिव्य दृष्टि की वीडियो दिखी एंड मैंने भी आप ही की तरह सोचा स्टार्टिंग में कि ये सब कुछ नहीं होता है, बिकॉज़ आप मुझे देखोगे ना तो आपको शायद, मतलब कोई आम इंसान शायद मुझे देख के नहीं कहेगा कि मैं स्पिरिचुअली एक्टिव भी हूँ, है ना। ये बात आप भी एग्री करोगे। नाउ स्पिरिचुअली एक्टिव मैं नहीं हूँ, लोगों को ऐसा लगता है, तो आप फेस से किसी इंसान को नहीं कह सकते, सो डोंट जज a book by its cover. तो बस वही हिसाब था। नाउ क्या हुआ, मैंने भी एक्सप्लोर किया इन चीज़ों को एंड धीरे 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 इन इन चीज़ों में जब मैं गया तो जब मुझे खुद एक्सपीरियंस होने स्टार्ट हुए, जब मेरी खुद की दिव्य दृष्टि खुली, मैंने खुद देखा, है ना। स्टार्टिंग में मेरा भाव भगवान के प्रति था, बिल्कुल था, लेकिन इतना नहीं था जितना अब है, है ना। अब तो एक ऐसे लेवल का आपको कनेक्शन जुड़ जाता है भगवान से कि शायद उस कनेक्शन को आप कभी हटा नहीं पाओगे, है ना। एक ऐसा प्रेम भावना आपके अंदर आ जाती है, तो ये भावना भी आपके अंदर आएगी, आपका एक कनेक्शन जुड़ जाएगा उस एनर्जी से, है ना। सबसे अच्छी बात है, मृत्यु के बाद अगर आप पूरे लाइफ टाइम जाप करते हो, काफी समय तक करते हो, फिर मन में भावना रखते हो, तो आपकी डेथ के बाद है ना? आपको भटकना नहीं पड़ेगा। जैसे सब लोगों की एस्ट्रल बॉडीज घूमती है यहाँ वहाँ, ऐसा आपके साथ नहीं होगा। एस्ट्रल बॉडी से एक और बात याद आई, जो लोग जाप बहुत ज़्यादा करते हैं या अच्छे से जाप करते हैं, एटलीस्ट एक घंटा कर रहे हो तो ये बहुत ज़्यादा कर रहे हो आप, है ना? फिफ्टी वन माला एक घंटे में हो जाती है, ओम नमः शिवाय। तो अब क्या होगा, आपकी एस्ट्रल बॉडी एक्टिव हो जाएगी। जब एस्ट्रल बॉडी एक्टिव होगी तो आपकी प्रोटेक्शन, घर की प्रोटेक्शन एंड आप कहीं पर भी ट्रेवल कर पाओगे। आपको पता है नाभि से ना, जैसे एक बेबी बॉर्न होता है, आपने देखा होगा, फीमेल्स को पता होगा या फिर जो साइंस पढ़ते हैं उनको भी पता होगा, काफ़ी लोगों को ये पता होगा वैसे तो। एक फूड पाइप कनेक्ट होता है बेबी का नेवल से, हमारे मदर की भी, मदर बेबी में कनेक्शन होता है ना एक नेवल पे, नाभि पे, वैसे ही आपके सूक्ष्म शरीर से भी आपकी नाभि कनेक्टेड होती है और वो नाभि से एक रस्सी से निकलती है, सूक्ष्म शरीर कहीं पर भी ट्रेवल करता है, कहीं पर भी। तो ये सारी चीज़ें आपको फील हो सकती है, है ना? तो आपको भी सारे एक्सपीरियंस हो सकते हैं <coughs> सॉरी, ये सारी चीज़ें फील हो सकती है एंड सब कुछ आप भी महसूस कर सकते हो, आप भी जाप कर सकते हो, स्पिरिचुअली एक्टिव हो सकते हो एंड हर चीज़ बेस्ट हो सकती है आपके लिए, है ना? तो ये सारी चीज़ें डेफिनेटली आप करेंगे जब जाप, तो आप फील कर पाओगे, ठीक है? एंड आई होप मैं कन्वे कर पाया हूँ जाप के बेनिफिट्स, मेडिटेशन करने के बेनिफिट्स आप लोगों तक, क्योंकि अगर आप लोगों तक मेरी बातें पहुँच रही हैं इसका मतलब कहीं ना कहीं आप लोग मोटिवेट हो रहे हो, है ना? काफ़ी लोगों को मोटिवेशन नहीं मिलता है जाप के लिए, लेकिन जब उन्हें पता लगता है अच्छा जाप करने से ऐसा सब दिखेगा, ऐसा सब मिलेगा, ऐसे कनेक्शन जुड़ पाएगा और काफ़ी कुछ आप सीख पाओगे, बोल पाओगे, जान पाओगे, तो डेफिनेटली एक मन से खुशी होती है जाप करने की और आप जाप करते हो। लेकिन जैसे जैसे आपका कनेक्शन जुड़ जाएगा ना उन भगवान से कनेक्शन, तो आपको ना कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जब भी आप आंखें बंद करोगे, भगवान को याद करोगे, भगवान का अंश उसी वक्त आपके सामने प्रकट हो जाएगा और आप अपने भाव नहीं कंट्रोल कर पाओगे। काफ़ी लोग ऐसे होंगे जब वो भगवान अपने ईष्ट के मंदिर जाते हैं ना, जैसे कि किसी के ईष्ट शिव भगवान, तो जब वो केदारनाथ जाएंगे तो शायद वो बस केदारनाथ को दूर से एक झलक ही देख पाए होंगे और उनकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। ऐसे कोई माता दक्षिणेश्वरी काली माता को मानता है तो जब वो कैलकटा जाएगा, कलकत्ता जाएगा और माँ का सिर्फ उन्हें एक जयकारा या फिर जब उनकी स्मृति दिखेगी, उनकी मूर्त दिखेगी, मैं कहूँगा जब वो माँ को देखेंगे तो उनके मन में भाव आएगा, है ना। अब जैसे जो लोग माता वैष्णो देवी जिनकी इष्ट है, जब वो माँ के दरबार जाएंगे, माँ के पिंडी स्वरूप को देखेंगे या भवन को भी दूर से देखेंगे तो उनके आंखों में एक आंसू आ जाएंगे वो देखकर। कनेक्शन, भाव सबसे अच्छी चीज है। एंड कृष्ण भगवान के आपने बहुत डिवोटीज को देखा होगा, जब वो बांके बिहारी जी की सूरत देखते हैं तो उनके मन में उनके मन में भावना के कारण आंखों से आंसू गिरने लग जाते हैं। तो वे सारी चीजें ही हैं, है ना। हर कोई इंसान भगवान के लिए रो नहीं सकता। अगर आप रो रहे हैं तो आपकी भावनाएं बहुत अच्छी हैं, और अगर आप सोचो मेडिटेशन के फील्ड में जुड़ जाओगे, उस एनर्जी को बुला लोगे, तो आपकी भावना से तो वो खींचे खींचे आएंगे ही, और उस एनर्जी की वजह से तो उनको आना ही पड़ेगा, है ना। तो यही एक सबसे बेस्ट चीज़ होती है उस एनर्जी को बुलाने की एंड अपने प्रोटेक्शन के लिए अपने लाइफ तो आप ठीक करेंगे ही करेंगे, साथ ही में मरने के बाद भी बहुत सारे बेनिफिट्स आप लोगों को मिलेंगे। I hope जितनी जानकारी मुझे है उतनी मैं आपको कन्वे कर पाया हूँ, क्योंकि देखो काफ़ी लोग तो हर लोग मेरे से नहीं जुड़ पा रहे हैं ना, जो दिव्य दृष्टि की क्लासेस ले रहे हैं, 41 डेज की, 90 डेज का ग्रुप है, 100 डेज का है, तो जो लोग नहीं ले पाते हैं, क्योंकि इतनी सीट्स खैर हमारे पास अवेलेबल होती हैं, बट क्या है कि हर किसी को हम एलिजिबल नहीं समझ पाते हैं कभी कभार, क्योंकि हम लोग भी ऐसा क्राउड नहीं भरना चाहते हैं जो बिल्कुल ही ख़राब हो, क्योंकि काफ़ी लोग सिर्फ मस्ती करने के लिए आ जाते हैं ना, किसी को सीखना नहीं है। तो अगर आप ट्रूली सीखना चाहते हो मेडिटेशन के बारे में, मस्ती नहीं सीखना चाहते हो अच्छे से, एकदम कंसंट्रेशन के साथ आगे बढ़ना चाहते हो, तो आप कनेक्ट हो सकते हो व्हाट्सएप पर। व्हाट्सएप पे नंबर मैंने आपको बता देता हूँ, eight three eight three nine four eight one nine one पे। जिन लोगों को मैसेज नहीं मिला है, I am very sorry, जल्दी ही रिप्लाई मिलेगा, डोंट वरी. एंड अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा, बताऊंगा एंड आप जुड़ सकते हो, क्लासेस ले सकते हो। थैंक यू सो मच, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय माता दी।